Hello friends, Vardayini Academy के इस यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि हमने आपसे कहा था कि अनुसूचित जनजातियों को लेकर हम वीडियो लेकर आएंगे, तो आज हमारा ये दूसरी क्लास है जिसमें आपकी मुख्य पांच अनुसूचित जनजातियों के बारे में क्लास होगी। ठीक है, तो आज की क्लास है थारू जनजाति के बारे में। ठीक है, तो पहला पॉइंट क्या होगा इसमें से कि जो इनका जो निवास क्षेत्र है, इनको हम पूरी हेडिंग वाइज करेंगे तो समझ में साफ साफ आएगा। ठीक है, तो लाइट पेन ले लेते हैं। थारू निवास क्षेत्र है। थारू जनजाति उत्तर प्रदेश की सबसे प्रमुख जनजाति है। यह उत्तराखंड के नैनीताल, खटीमा तथा सितारगंज तहसील में, उत्तर प्रदेश में लखीमपुर खीरी, गोंडा, बहराइच, महाराजगंज और गोरखपुर। देखो अब ये गोरखपुर आ गया तो कई लोगों के दिमाग में क्लियर हो गया होगा ये डाउट, क्योंकि मैंने आज जो बताया था तो आप समझ में आ गया होगा कि जब चारों ज़िले आपको, जब चारों ज़िले आपको तराई क्षेत्र के दिए जाएंगे तो उसमें आंसर गोरखपुर होगा, नहीं तो आपका सोनभद्र आंसर हो सकता है। ठीक है, अधिकतर सोनभद्र से ही पूछा जाएगा क्योंकि सोनभद्र में थारू नहीं पाई जाती है, है ना। इसके बाद और कहाँ पाई जाती है? बिहार के चंपारण में एवं दरभंगा ज़िले में तथा नेपाल में पूर्व में भेची से पश्चिम में महाकाली के अंचल तक। महाकाली नदी जो कहाँ है? शारदा नदी। ठीक है, चलिए इसकी उत्पत्ति के बारे में बात करते हैं। थारू किरात वंशज हैं और जातियाँ एवं उपजातियों में विभाजित हैं, जातियों और उपजातियों में। ठीक है, थारू नाम की उत्पत्ति में विद्वानों के मतभेद हैं। कुछ विद्वानों के अनुसार राजस्थान के थार मरुस्थल से आकर बसने के कारण इनका नाम थारू पड़ा है। कुछ विद्वानों के अनुसार थार का शाब्दिक अर्थ, कुछ विद्वानों के अनुसार थार का शाब्दिक अर्थ मदरा और थारू का अर्थ मदिरा पान करने वाला है। क्लियर। अत्यधिक मात्रा में मदिरा पान करने के कारण ये लोग थारू कहे जाते हैं। ठीक, कई लोगों का मत, मतलब है, मत है कि जो मदिरा है और थारू, ये देखो कुछ सेम कर रहे हैं, मिलते हैं। तो थारू का अर्थ उन्होंने कहा है मदिरा पान करने वाले होते हैं। ठीक है, दो एक्सेप्शन बताए उन्होंने कि या तो ये थार मरुस्थल से भागे हुए लोग हैं जो आके तराई क्षेत्रों में बस गए हैं, और कुछ लोगों का मानना है कि ये थारू जो मदिरा पान करते हैं इसलिए इनको नाम थारू कहा गया। शारीरिक गठन क्या है इनका? शारीरिक गठन के बारे में बात करते हैं। थारू जनजाति के लोग कद के छोटे, पीत वर्ण, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, पीले वस्त्र कौन सी जनजाति पहनती है तो इंपॉर्टेंट है पीत वर्ण। चौड़ी मुखाकृति तथा समतल नासिका वाले होते हैं। ये सभी मंगोल प्रजाति के लक्षण हैं, देखो मंगोल प्रजाति के हैं। ठीक है, थारू जनजाति के पुरुषों की तुलना में स्त्रियां अधिक आकर्षक तथा सुंदर होती हैं।
वेशभूषा पे आते हैं। थारू जनजाति के पुरुष हिंदुत्व के प्रतीक तथा बड़ी चोटी रखते हैं। देखो याद रखना, ये बड़ी चोटी रखते हैं। बड़ी चोटी कौन सी जनजाति रखती है? तो आंसर हो जाएगा थारू। अगला पॉइंट है, तथा धोती पहनते हैं। थारू स्त्रियाँ रंगीन लहंगा, ओढ़नी, चोली और बूटेदार कुर्ता पहनती हैं। ये शरीर पर गुदना गुदवाती हैं तथा आभूषण पहनती हैं। क्लियर? गुदना गुदवाना भी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। घर मकान। थारू जनजाति के लोग अपना मकान बनाने के लिए लकड़ी के लट्ठे और नरकुल का प्रयोग करते हैं। इनके मकान उत्तर पश्चिम की ओर होते हैं, जबकि मकान के प्रवेश द्वार दक्षिण के आखिरी कमरे में पूरब की दिशा की ओर होता है। ठीक है ना, ये मैंने बताया था। जबकि एक इनकी उपजाति होती है, थारी, थारू की एक उपजाति है उल्टहवा का प्रवेश द्वार दक्षिण की बजाय उत्तर के कमरे में होता है, है ना। आगे बढ़ते हैं। इसी, इसी उल्टी प्रथा के कारण यह उपजाति उल्ट हवा कही जाती है। ये उल्टी इनकी कह सकते हैं प्रथा है ना एक तरह से, तो उल्टी प्रथा के कारण इसे उल्ट हवा कहा जाता है। तो ये पूछा जाता है कि उल्ट हवा प्रजाति उपजाति किसकी है, तो थारू की है। थारुओं में रसोई और पूजा घर उत्तर की ओर आखिरी कमरे में होता है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये भोजन क्या क्या लेते हैं, तो थारुओं का भोजन मुख्य रूप से चावल और मछली है, ये याद रखना। स्त्रियां अपने द्वारा मारी हुई मछलियां ही खाती हैं, पुरुषों से मतलब कह सकते हैं स्पर्श, देखो लिखा है पुरुषों द्वारा स्पर्श की गई मछलियों को स्त्री नहीं खाती हैं। थारू केवल उतनी ही मछली मारते हैं जितनी वे स्वयं उपभोग कर सकें, क्योंकि पता है कि स्त्रियां उनसे छुआ हुआ खाना नहीं खाती हैं, तो ये चीज़ याद रखना। मदरा थारुओं का प्रमुख पेय है जिसे वे चावल द्वारा स्वयं निर्मित करते हैं। किसके द्वारा? चावल द्वारा। उसे क्या कहते हैं? जाड़। तो ये पूछा जाता है कि जाड़ से दारू जो बनती है ना, तो वो कौन सी जनजाति बनाती है, तो आंसर हो जाता है थारू। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा जो हमने आज क्लास में लिए हैं, तो आपको समझ में भी आएगा। अतिरिक्त थारू जनजाति के लोग दाल, गाय भैंस का दूध, दही, जंगली पशुओं का मांस, सुअर का मांस, मुर्गी के अंडे का भी भोजन में प्रयोग करते हैं। इनके भोजन का समय निर्धारित होता है तथा उन्हें समय अनुसार नियम तीन नियम तीन नामों से जाना जाता है। तो बड़ा अच्छा पॉइंट है। देखो कलेवा, कलेवा कहा जाता है प्रातः के नाश्ते को, मिझनी कहा जाता है दोपहर के भोजन को, और बेटी कहा जाता है शाम के भोजन को। चलिए आगे बढ़ते हैं। विवाह प्रथा। विवाह प्रथा क्या है? थारुओं में वरपक्ष की ओर से किसी मध्यस्थ व्यक्ति द्वारा विवाह की बातचीत चलती है। इन पहले इनमें बदला प्रथा अर्थात बहनों के आदान प्रदान का प्रचलन था, लेकिन अब तीन टिक, तीन टिकठी, तीन टिकठी प्रथा प्रभावशाली, बहुत इंपॉर्टेंट है। यह पॉइंट हमने जानबूझ के नहीं लिखवाया कि ये जो लोग वीडियो नहीं देखेंगे उनको भी तो कुछ पता चले, ठीक है। तो याद रखना कि ये क्या होगा, तीन टिकठी प्रथा प्रभावशाली है। तीन टिकठी प्रथा में एक दूसरे की बहन से विवाह न करके उसी परिवार के किसी निकटतम कन्या से विवाह होता है। याद रखना तीन टिकटी प्रथा किससे संबंधित है? थारू जनजाति से और विवाह से संबंधित है।
विवाह कार्य अधिकांशतः फागुन के शुक्ल पक्ष में होते हैं, लेकिन कभी-कभी वैशाख शुक्ल पक्ष में भी विवाह संपन्न होता है। दोनों पक्षों की ओर से, दोनों पक्षों की ओर से विवाह तय करने के लिए जाने को क्या कहा जाता है? पक्की पौड़ी। मतलब दोनों पक्षों की ओर से विवाह तय कर लिए जाने को पक्की पौड़ी कहा जाता है। मतलब दोनों जगह से जब विवाह तय हो जाता है कि हाँ अब शादी होगी, ठीक है। तो थारुओं में विधवा विवाह की प्रथा है। यदि कोई विवाहित लड़की जिसका गौना गौना ना आया हो, मतलब अर्थात उसका पति मर जाए, तो लड़की के पिता उसे किसी घर, उस, उसे किसी के किसी के घर भेजकर, मतलब अपनी बिरादरी में क्या करते हैं, शादी कर देते हैं और एक भोज देंगे। इस प्रकार के भोज को, इस प्रकार के विवाह भोज को क्या करते हैं, लट भरवा भोज कहते हैं। याद रखना ये सारी चीज़ें। अगला पॉइंट है, थारुओं के मुख्य, थारुओं में मुख्यतः एक पत्नी विवाह की प्रचलित है, मतलब एक पत्नी विवाह ही प्रचलित है, लेकिन बहु विवाह भी हो सकता है। कहीं कहीं ये चीज़ आती है ना सर नॉर्मल है, एक एक पत्नी नहीं, लेकिन कहीं कहीं बहु विवाह भी होता है, इसलिए ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इनकी अर्थव्यवस्था कैसी है, किस चीज़ को लेकर ये अपना जी, जीवन यापन करते हैं। तो अर्थव्यवस्था इनकी किस तरह है, थारुओं की अर्थव्यवस्था कृषि प्रधान है। ये लोग धान की खेती करते हैं। इसके अतिरिक्त दालें, तिलहन और गेहूँ की भी कृषि करते हैं। प्रत्येक थारू परिवार सब्जी स्वयं उगाता है। सब्जियों में आलू, सेम, भिंडी, चिचिंडा और ये सारी सब्जियाँ उगता है। तो यहाँ से क्वेश्चन बस इतना ही याद रखना कि थारू कृषि पर, कृषि पे डिपेंड है और धान की खेती मुख्यतः करते हैं। आगे इसके अतिरिक्त इनके अन्य व्यवसायों में क्या है, पशुपालन भी है, लकड़ी ढुलाई, लकड़ी कटाई, शिकार, वन, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है पशुपालन, जिसको मैंने हेडलाइन किया उसको ही पढ़ना है बस आपको। अगला मैंने बताया था कि जो शिक्षित थारू सरकारी नौकरियाँ भी करने लगे हैं। भारत तथा उत्तर प्रदेश सरकार थारू जनजातियों के सामाजिक और आर्थिक उत्थान हेतु निरंतर प्रयत्नशील है। इस हेतु अनेक योजनाओं को भी प्रारंभ किया है। लखीमपुर खीरी जनपद में देखो हमने बताया था, इसको स्टार पॉइंट कर लेना, इसको स्टार पॉइंट कर लेना कि लखीमपुर जनपद में जो एक महाविद्यालय थारू जनजाति के लिए लड़के लड़कियों को शिक्षा प्रदान करने हेतु स्थापित किया गया है, जहाँ पर बड़ी संख्या में ये शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं और उच्च सरकारी पदों पर कार्य कर रहे हैं। याद रखना ये सारी चीज़ें। और ये क्या है, परिवार। अब परिवार पे बात आती है, ये मैंने पॉइंट लिखवाया था परिवार में कि थारू जनजाति संयुक्त परिवार की प्रथा कायम है, जिसका मुखिया परिवार का सबसे वृद्ध व्यक्ति होता है, जब से वृद्ध व्यक्ति होता है। परिवार के भिन्न भिन्न कार्य भिन्न भिन्न सदस्यों को सुपुर्द होते हैं, जो अपने कार्यों के प्रति पूर्ण रूप से उत्तरदायी होते हैं। पखवाड़े और ऋतुओं के अनुसार सदस्यों के कार्यों में परिवर्तन होता है। थारू लोग प्रणोत्सर्ग करके भी अपने कन्याओं की रक्षा करते हैं, ठीक है। इनमें पितृसत्तात्मक, पितृवंशी और पितृस्थानीय पारिवारिक परंपरा पाई जाती है, क्योंकि ये पितरों से संबंध जुड़े होते हैं, मतलब उनकी जो ये परंपरा चली आ रही है वो ये लोग निभाते हैं। तो हम लोग जानते हैं कि इसी कारण यहाँ पे क्या होगा कि दीपावली का जो त्यौहार है वो शोक के रूप में मनाते हैं, क्योंकि पितरों को क्या देते हैं, भोजन देते हैं। धर्म, धर्म क्या है, थारू कौन है, हिंदू धर्म से संबंधित हैं, ठीक है।
और इनकी जो, और जो स्त्रियाँ हैं कुछ जो कह सकते हैं जादू टोना और अनेक देवी देवताओं को भी मानते हैं और दे, काली देवी की पूजा करते हैं, भैरव महादेव को भी आराध्य हैं। वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ भैया, इसको याद रख लो, इसको याद रख लो एक तरह से कि भैया इनकी जो शिवलिंग हैं, जो इनके शिवलिंग हैं वो पत्थर के ना होकर भैया किसके होते हैं, बांस के होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, कौन सी जनजाति में शिवलिंग पत्थर के ना होकर बांस के होते थे, होते हैं, तो आंसर होगा थारू जनजाति के। ये रामकृष्ण की भी पूजा करते हैं, थारू के अनेक छोटे छोटे देवी देवता भी हैं, ये पीपल की पूजा करते हैं। इसके अतिरिक्त ये कहीं कहीं गाय, बंदर और सांप की भी पूजा करते हैं। मैं चाहता तो आपको, मैंने कहा था ना कि आपको मैं एक घंटे की वीडियो में भी पूरा कौन पूरा चैप्टर पढ़ा सकता था, लेकिन नहीं, क्योंकि मुझे, मैं चाहता हूँ कि आप लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ेंगे, जितना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ेंगे आपको उतना ही फ़ायदा होगा। समझ रहे हैं ना। इंपॉर्टेंट चीज़ ही ज़रूरी नहीं है पढ़ना, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने से क्या होता है, नॉलेज होता है, जिससे कि हम उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को भी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। त्यौहार, ये लोग हिंदुओं के सभी त्यौहार मनाते हैं। मकर संक्रांति, होली, कन्हैया अष्टमी, दशहरा, बजहर। देखो ये लिखा मैंने बजहर, ये क्लास में भी डिस्कस किए थे कि बजहर त्यौहार है ना, बजहर थारुओं का मुख्य त्यौहार है बजहर, ठीक है ना। मतलब सभी हैं तो उसमें और के बाद बजहर लिखा ना, तो उसको भी जोड़ेंगे हम लोग। होली के दिनों स्त्री पुरुषों दोनों ही मदिरा पीकर गाते हैं तथा साथ साथ नशे में मस्त होकर नृत्य करते हैं। होली का पर्व फागुन पूर्णिमा के आठ दिनों तक लगातार मनाया जाता है। इस पर्व के अवसर पर रंग अबीर खुलकर प्रयोग करते हैं। बजहर नामक त्यौहार, बजहर नामक त्यौहार जेठ तथा बैसाख के दिनों में होता है। उस दिन, उस दिन गांव की समस्त स्त्रियां गांव छोड़कर, देखना ये अलग क्वेश्चन है तो आप इसको नोट कर लेना। आप इसको क्या करेंगे, नोट करेंगे कि मैंने तो इतना बताया था कि बजहर जो त्यौहार होता है कब मनाया जाता है, जेठ और बैसाख के दिनों में। लेकिन ये त्यौहार होता कैसा है, तो क्या होता है, उस दिन गाँव की समस्त स्त्रियाँ गाँव छोड़कर बाहर चली जाती हैं और वहाँ पे खाना बनाकर और खाना खाती हैं, और वहीं पे क्या होता है, उनके पति और जो उनके परिवार के लोग हैं वहाँ भी पहुँच जाते हैं। जैसे कि हमारे इस समय उत्तर प्रदेश में कुछ एक त्यौहार मनाया जाता है जो जिस समय बरगद के नीचे, बरगदी अमावस करके शायद बोला जाता है, जिस दिन आ, नहीं, इच्छा नवमी, इच्छा नवमी के दिन क्या होता है कि हम लोग एक पेड़ के नीचे जाके खाते हैं, आंवले के पेड़ के नीचे खाना खाते हैं, वहीं पे पूरा परिवार। तो यही पॉइंट है इसी तरह से रिलेटेड, तो याद रखना। तो क्या है होगा, <clears throat> गांव छोड़कर खाना बनाने के सामान, आवश्यक सामान के साथ निकट के किसी ऐसे स्थान पर चली जाती हैं जहाँ पीपल अथवा बरगद का पेड़ होता है। उस स्थान पर वे सभी खाना बनाती हैं। इसके उपरांत भोजन कर पूजा पाठ और नृत्य संगीत आदि का कार्यक्रम होता है। पुरुष भी वहीं पर भोजन इत्यादि करते हैं, लेकिन रात्रि के समय उनका बाहर रहना वर्जित होता है, जबकि स्त्रियां रात्रि में वहीं रहती हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि यहाँ पे स्त्रियां वहीं पे रहेंगी, रात में भी पुरुष अपने घर पे लौट आएंगे।
मकर संक्रांति और दशहरा का पर्व लोग जो थारू जनजाति बड़े उल्लास से मनाते हैं। मकर संक्रांति को प्रायः जल्दी सोकर उठते हैं, ये तो नॉर्मल है, तथा नदी तालाब में स्नान करते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो मैंने यहाँ पे क्या लिखा है कि मकर संक्रांति और दशहरा भी थारू से संबंधित है, ठीक है। और ये जो भी वर्ड हैं तो इसको आपको एक बार पढ़ लेना, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट नहीं था जितना हमने मैंने बता दिया, ठीक है। एक बार आप इस पीडीएफ को पढ़ लेंगे। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और आप लोग जब वीडियो देखा करें तो आप उसको एक बार लाइक भी कर, किया करें और जो आपके फ्रेंड हैं उनको ज़रूर पहुंचाएं ये वीडियो कि कम से कम वो उन लोगों का भी भला हो सके कि हाँ ये मैंने आज कुछ पढ़ा है। नहीं पढ़ने को तो आपकी किताबों में सब कुछ लिखा है, ठीक है। तो ठीक है, thank you so much.